नमस्कार में प्रिये रंजन और आज की इस एपिसोड में Yes Bank के स्टॉक को डिस्कस करेंगे चुकि Yes Bank में दो बरे खवर ट्रेंड हो रहे हैं इसके नए प्रमोटर्शिप को ले करके जो पहले भी MD कह रहे थे कि हम एक नए प्रमोटर के तलास में हैं कुछ न्यूज आई कि UAE से कुछ इन्वेस्टमेंट आएगा वहां का प्रमोटर हो सकता है जापान के प्रमोटर हो सकते हैं इसको लेकर के बरे क्रिस्टन मार्क लग रहे थे लेकिन जैपैनिस लेंडर नेक्स्ट मन्थ इंडिया विजिट कर रहा है आर्बी आई से बातचीत करेगा लगबग लग 24% के नियर अराउंड इस्टेक अन करती है लगबग 19,000 करोर का उसका भी आपको सेलिंग देखने को मिलेगा और यही सभी निउस्टेंड हो रहा है तो इसके क्या इंपेक्ट होंगे मेरे क्या व्यूज है सभी पॉइंट्स को समझें इससे पहले प्रिमियम टेलिग्राम क नहीं लेंगे 27 के उपर ही स्टॉक बुलिस होने वाला है सबसे पहले यहां देखें तो स्टॉक पिछले 6 मंत के ट्रेंड को देखें तो कंसोलिडेट निगेटिव है आपको याद होगा 28-30 के प्राइस पे हमने कौसन कहा और वहां से यह स्टॉक अंडर परफॉर्म है पह है यहां देखेंगे इस से पहले भी हमने देखा कि कानादा का जो फेयर फैक्स होल्डिंग है उसने 51 परसंट स्टेक जो है वो केरला बेस्ट कैथलिक सीरियन बेंक है उसके अंदर एक्वजिशन करा था और यहां से यह होती है कि भारी ओनर्सिप भी हो सकता है यही खबर ह है दूसरी क्या खबर है कि Japanese lender जो है वो विजिट करेगा इंडिया Yes Bank के stake की buying के लिए Yes Bank के promoter ship के लिए जिसके कारण SBI का लगबग 18,420 करोर का जो की लगबग 24% का stake है वो SBI 25 में sale करेगी एक report आया है जहां SBI to sell it stake in Yes Bank worth 18,420 करोर by end of the end of FY 22 यहां देखेंगे इंडिया's largest state bank में sale 24% stake in Yes Bank which is worth 18,420 करोर by the end of this financial year यह एक report आया है और यहां देखेंगे Japanese lender जो Sumitomo है वो Dubai based इमिडात NBD are advanced stock to acquire a majority stock in Yes Bank two of these sources said कि Sumitomo Mitsuai और Sumitomo Mitsuai Financial Group जो है वो Japanese second biggest bank है जिसके उसके द्वारा acquisition होते दिखेगा जैसे हमारे यहां ICICI bank है both the lender are interested in acquisition और acquiring a majority stake 51% और इसके लिए RBI से approval लेना होगा कोई भी निवेस अगर आप कर रहे हैं या ऐसा समझे सेम कारी करने वाला company अपने parallel company में निवेस नहीं कर सकता यह Yes Bank के अंदर जो SBI COTAG वेगर जो निवेस हुआ था वो इसलिए हुआ था चुकि वो इसलिए के तरफ जाते दिख रहा था तो यह सभी निवेस तो होने हैं तो यह तो positive ही है एक promoter होना काफी अच्छी बात होगी लेकिन short term views मेरे negative ही हैं जब तक 27 के उपर का breakout नहीं करें लॉंग करने से बचेंगे अभी भी यह stock underperform होते दिखने वाला है तो आई होप यह video informative र थैंक यू फर वाचिंग इस वीडियो